हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SBI bank के बारे में। आज 18 नवंबर है और आज के ट्रेडिंग सेशन में देखा जाए तो तकरीबन बारह रुपये की बढ़ोतरी के साथ पाँच परसेंट से भी ज़्यादा काम आज तेज़ SBI bank नज़र आया था। ज़बरदस्त तेज़ी आज देखने को मिल रही है और पिछले वन मंथ की बात करूँ तो तकरीबन थर्टी परसेंट से भी ज़्यादा का तेज़ हमें SBI bank नज़र आ रहा है दोस्तों। और देखा जाए तो ब्रोकरेज का जो व्यू है SBI bank के ऊपर वो अभी भी काफ़ी बुलिश है और जिस तरह से खबर निकल के आ रही है और जिस तरह से रिपोर्ट निकल के आ रहे हैं वो काफ़ी बढ़िया रिपोर्ट निकल के आ रहे हैं दोस्तों। तो तकरीबन चार बड़ी खबरें निकल के आई है SBI bank के ऊपर, उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से। और शॉर्ट टर्म के लिए किस तरह के लेवल और target देखने को मिल सकते हैं उसके ऊपर भी हम डिस्कशन करेंगे, चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। और दोस्तों अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो जो खबर निकल के आई है उसके ऊपर हम नज़र कर लेते हैं। उससे पहले दोस्तों हम आज के कारोबार की डिटेल्स देख लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं हम एनएससी की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने SBI bank को सर्च करके रखा हुआ है। और कारोबार की डिटेल्स की बात करें आज तो तकरीबन पाँच परसेंट से भी ज़्यादा के तेज़ी के साथ क्लोजिंग देखने को मिली। प्रीवियस क्लोजिंग की बात करें तो दो सौ चालीस रुपये बीस पैसे पे प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी और आज ओपनिंग हुई दो सौ उनचालीस रुपये चालीस पैसे पे और हाई बनाया दो सौ तिरपन रुपये का और लो देखने को मिला दो सौ साढ़े तीस रुपये नब्बे पैसे का। और फाइनली जो क्लोजिंग हुई वो दो सौ बावन रुपये पे क्लोजिंग हुई। और डिलीवरेबल परसेंटेज की बात करें तो आज जो क्वांटिटी ट्रेड हुई थी वो तकरीबन दस करोड़ पैंतालीस लाख चौदह हज़ार क्वांटिटी ट्रेड हुई थी, जिसमें से डिलीवरेबल क्वांटिटी देखने को मिल रही है वो दो करोड़ चौंसठ लाख चौरानवे हज़ार क्वांटिटी डिलीवरेबल क्वांटिटी देखने को मिल रही है। डिलीवरेबल परसेंटेज निकल के आ रहे हैं वो तकरीबन 25% के आसपास के डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे हमें डिलीवरी ठीक ठाक देखने को मिल रही है। 25% डिलीवरी मतलब काफ़ी अच्छा डिलीवरी भी कहा जा सकता है दोस्तों। तो अब हम जो खबर निकल के आई है उसके ऊपर हम नज़र कर लेते हैं, उसके बाद हम चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हम द इकोनॉमिक टाइम की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे जो खबर निकल के आई है SBI bank के रिलेटेड वो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं Hemang Jain is betting big on SBI here is why. तो दोस्तों हेमांग जैन है और दिग्गज मार्केट एनालिसिसों में से एक है और उसने दोस्तों SBI bank के ऊपर अपनी कमेंट्री दी है। और जैसा कि जो उसने बताया गया है यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं SBI is a high conviction stocks because it's win in most of the parameters like valuations, growth and fact that the entire PSU sector is coming out of value destruction phase says Hemang Jain. तो दोस्तों बताया जा रहा है कि SBI bank का जो वैल्यूशन है वो अभी भी काफ़ी बढ़िया वैल्यूशन पे हमें SBI bank नज़र आ रहा है। और जैसा मैंने आपको बताया कि तकरीबन 30% का हमें रिटर्न देखने को मिल चुका है लास्ट वन मंथ में। फिर भी दोस्तों अभी भी SBI bank का जो स्टॉक्स का जो वैल्यूशन है वो अभी भी मैं काफ़ी बढ़िया वैल्यूशन पे SBI bank नज़र आ रहा है। और ग्रोथ की बात करें दोस्तों तो बताया जा रहा है कि जो SBI का जो ग्रोथ है वो पीयू पीयूसी सेक्टर्स में SBI का जो ग्रोथ रहेगा वो आउट परफॉर्म ग्रोथ रहेगा। इस तरह की यहाँ पे खबर निकल के आ रही है दोस्तों। बताया जा रहा है हेमांग जैन की ओर से, और इन सभी बातों से मैं पूरी तरह से दोस्तों बिल्कुल सहमत हूँ। जिस और जिस तरह से हेमांग जैन की ओर से जो राय आई है, जो कमेंट्री है SBI bank के ऊपर, उसके ऊपर मैं दोस्तों पूरी तरह से सहमत हूँ। और जो दूसरी खबर निकल के आई है उसके बारे में भी मैं आपको बताना चाहूँगा। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये भी खबर आपको द इकोनॉमिक टाइम की वेबसाइट के ऊपर ही देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे एडलवाइस की ओर से जो target दिया जा रहा है SBI bank के ऊपर, वो तकरीबन 280 का target दिया जा रहा है, जो कि काफ़ी बढ़िया target यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है एडलवाइस की ओर से दोस्तों। और जिस तरह से परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है SBI bank का, और जिस तरह से खबर निकल के आ रही है, मुझे लग रहा है कि बहुत ही जल्द आपको 280 का भी target नज़र आएगा दोस्तों। और जो तीसरी खबर निकल के आई है उसके बारे में भी मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं जी बिजनेस की वेबसाइट के ऊपर मोतीलाल ओसवाल की ओर से जो बताया जा रहा है कि S B I, I C I C bank और H D F C bank, तो दोस्तों मोतीलाल ओसवाल की ओर से इन सभी बैंक्स में अभी भी खरीदारी की राय बनी हुई है और अभी भी आउटलुक इम्प्रूव्स की बात हो रही है। और मोतीलाल ओसवाल को अभी भी लग रहा है कि यहाँ से भी इस प्राइस से भी काफ़ी बढ़िया आपको मुंह देखने को मिल सकता है। अभी भी खरीदारी करने के लिए प्रेफरेंस कर रहे हैं मोतीलाल ओसवाल दोस्तों। तो इस तरह की यहाँ पे खबरें देखने को मिल रही है और आउटलुक इंप्रूवमेंट्स की बात की जा रही है इन सभी स्टॉक्स के ऊपर, इन सभी बैंक्स के ऊपर दोस्तों। और दोस्तों जैसा आपको पता है कि हमें सभी बैंक्स में बहुत ही बढ़िया तेज़ी देखने को मिल भी चुका है, फिर भी दोस्तों मोतीलाल ओसवाल की ओर से अभी भी यहाँ से भी बढ़िया इम्प्रूव होने की बातें हो रही है। तो इस तरह की यहाँ पे खबरें देखने को मिल रही है। और भी दोस्तों चौथी जो खबर देखने को मिल रही है वो भी ज़बरदस्त खबर यहाँ पे देखने को मिल रही है। C N B C T V eighteen की वेबसाइट के ऊपर यहाँ पे खबर देखने को मिल रही है। तो मैं पेज को थोड़ा स्क्रॉल करता हूँ और जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, बताया जा रहा है कि S B I share see consistent delivery based buying. तो बताया जा रहा है कि कंटिन्यूसली SBI bank में दोस्तों दबा के डिलीवरी उठाई जा रही है और कंटिन्यूसली बाइंग हो रही है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं SBI bank की बात करूँ तो लास्ट वन वीक में तकरीबन सात परसेंट से भी ज़्यादा का तेज़ी देखने को मिला है और लास्ट वन मंथ में जैसा मैंने आपको बताया थर्टी परसेंट से भी ज़्यादा का ग्रोथ देखने को मिल चुका है। और दोस्तों देखा जाए तो इस साल में अभी भी SBI bank तकरीबन ट्वेंटी सिक्स परसेंट अभी भी डाउन है। तो दोस्तों जिस तरह से जो खबरें निकल के आ रही है और जिस तरह से जो रिपोर्टें निकल के आ रही है और जिस तरह से ब्रोकरेज का जो व्यू बना हुआ है SBI bank के ऊपर, वो काफ़ी बढ़िया और काफ़ी पॉजिटिव व्यू है। और जिस तरह से बताया जा रहा है कि SBI bank का जो ग्रोथ है पीयूसी स्टॉक्स में वो ज़बरदस्त ग्रोथ है और target भी बढ़िया नज़र आ रहे हैं। तो देखा जाए तो ओवरऑल यहाँ पे SBI bank के ऊपर काफ़ी बढ़िया खबर हमें नज़र आ रही है दोस्तों।
अब दोस्तों मैं आपको चार्ट के ऊपर लेके जाना चाहूँगा और किस तरह के लेवल और target देखने को मिल सकते हैं SBI bank में शॉर्ट टर्म में, उसके बारे में हम एनालिसिस करेंगे चार्ट के ऊपर। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हम ज़ीरोधा के प्लेटफॉर्म के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने SBI bank का चार्ट ओपन किया हुआ है और ये चार्ट मैंने यहाँ पे वन आवर्स के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं, जिसके माध्यम से हम जानने की कोशिश करते हैं कि शॉर्ट टर्म में आपको किस तरह के लेवल और target देखने को मिल सकते हैं। और आज हमें जो क्लोजिंग देखने को मिली वो दो सौ बावन रुपये पचास पैसे के आसपास ही क्लोजिंग देखने को मिली और चार्ट के ऊपर नज़र करोगे दोस्तों तो मैं ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रहा है। तो जिस तरह से दोस्तों यहाँ पे तेज़ी बना हुआ है, मुझे लग रहा है कि थोड़ा बहुत करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। और जो सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है वो 240 का और उसके नीचे 231 का हमें यहाँ पे दो सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है। खरीदारी करने के लिए दोस्तों आप 230 से 220 के अंदर आप यहाँ पे खरीदारी कर सकते हैं। थोड़ा बहुत यहाँ पे करेक्शन आएगा तो दोस्तों यहाँ पे आप खरीदारी कर सकते हैं। और जो आरएसआई का लेवल देखने को मिल रहा है वो भी तकरीबन 80 के आसपास नज़र आ रहा है। तो कहीं ना कहीं SBI भी हमें ओवरबोट जोन में ट्रेड करता हुआ नज़र आ सकता है एक दो दिन में, ऐसे ही अगर कंटिन्यू तेज़ी रही तो। तो दोस्तों ख़रीदारी करने के लिए आप किसी भी तरह का कोई जल्दबाजी ना करें। और जैसा मैंने आपको बताया जो 230 220 के आसपास दोस्तों आप खरीदारी कर सकते हैं। और अगर हम target की बात करें तो ऊपर के लेवल पे जो रेजिस्टेंस लेवल निकल के आ रहे हैं वो 260 का और उसके ऊपर 273 का यहाँ पे दो रेजिस्टेंस लेवल मुझे नज़र आ रहे हैं। तो शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे आप ये दो target ले सकते हैं और यहाँ पे दो सपोर्ट लेवल है, यहाँ पे आप वॉच आउट कर सकते हैं। और ख़रीदारी करने का सही टाइम दोस्तों 230 से 220 के अंदर आप ले सकते हैं और यहाँ पे दोस्तों आप ख़रीदारी कर सकते हैं। तो मैंने जो आपको लेवल दिए उन लेवल्स को आप वॉच आउट कीजिए और आप अपना भी एनालिसिस कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों पोजीशन बनाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। और ज़ीरोधा में आप अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। Thank you again for watching this video.